For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss an update from Movies Adda. इन दोनों का रिष्टा ज्यादा लंबा नहीं चला और आखिर ये दोनों अलग हो गए. मगर फिल्म टाइगर जन्दा है कि शूटिंग ने इन दोनों की बीच की दरार को मिटा दिया. और दोनों अब बहुत अच्छे दोस्त हैं. फैंस ये देखकर काफी खुश हुए थे. मगर आप फिल्म भारत का ट्रेलर देखने के बाद उनकी एक्स्पेक्टेशन्स बढ़ गई हैं. और आप वो सल्मान और काट्रीना की शादी देखना जाते हैं. इंटरनेट पर सल कल का हैश्टाग भी वाइवल हो रहा है और एक इंटरनेट यूजर ने तो सोशल मीडिया पर लिखा और आप एसे कॉमेंट से भर चुका है और अब देखना ये है कि क्या ये दोनों अपने फैंस की ये दिमांट पूरी करेंगे या नहीं? आपको क्या लगता है? अपनी राए हमें ज़रूर बताएं. पन भालत के ट्रेलर में सल्मान खान और दिशा पातनी के एक गाने की छलक भी नजर आई थी. जहां सल्मान रेट्रो लुक में च्छा गये हैं, वहीं दिशा भी येलो सारी में घसब ठा रही थी. ये गाना था स्लो मोशन और ट्रेलर में इस गाने ने सभी का दिल बख्खूपी जीत लिया. दिशार सल्मान की Amazing Chemistry इस गाने में साफ नजर आई और ट्रेइलर में इस गाने के जलक देखकर फैंस अब इस गाने के अन्वेल होने का इंतसार कर रहे थे. और साथ ही सोशल मीडिया पर भी फैंस, ट्वीट्स और कॉमेंट्स के जरिये इस गानी को लेकर अपना excitement एक्सप्रेस कर रहे थे ये देखते वोई मेकर्स ने कल ही इस गाने के टीजर को भी कर दिया अन्वेल और इसे ओडियन्स की expectations और भी बढ़ गई आखिर अपने फैंस को इतना टीज करने के बाद मेकर्स ने इस स्लो मोशन गाने को अन्वेल कर ही दिया और माई माई, ट्रेलर और टीजर से कई गुना धमाकेदार था ये स्लो मोशन गाना दिशा और सल्मान की गसप chemistry और awesome dance moves ने तो इस गाने में चार चान लगा ही दिये और अब जो हमने इस गाने को देखी लिया हम सब तो इसे स्लो मोशन में ही नहीं बलकि लूप में enjoy कर सकते हैं और आप सल्मान खान और महेश मांजरेकर काफी अच्छे दोस्त हैं और दोनों ने कई फिल्मों में भी एक साथ काम किया है इन फाक्ट मराथी बिग बॉस के पहले सीजन को होस्ट करने से पहले महेश ने सल्मान से सलहा पी नी थी क्योंकि वे बिग बॉस हिंदी के regular होस्ट रह चुके हैं कई महिने पहले महेश मांजरेकर ने खुद कन्फर्म किया था कि सल्मान उनकी बीटी अश्वामी को लॉंच करने वाले हैं। तब से ही ये चर्चा थी कि अश्वामी दबंग 3 का हिस्सा होंगी। मगर कोई ओफिशल अनौंस्मेंट नहीं हुआ। पर जैसे जैसे दिन बीटते गए सब ही इस बात को भूल गए। मगर सल्मान नहीं। उन्होंने अपना वादा निभाया और अश्वामी को दबंग 3 में कास्ट किया। सुत्रो के अनुसार अश्वामी इस फिल्म में उस लड़की का रोल निभाएगी जिसे चुलबल पांडे बचाता है। और गैस वाट इसी सीन से सल्मान खान की एंट्री होगी। अश्वामी और सल्मान के सीन से पूरी फिल्म का नारेटिव सेट होगा। आलंके अब तक इस बात को लेकर कोई ओफिशल अनॉंस्मेंट नहीं हुई है। मगर फिर भी हमें फिल्म दबंग फ्री में अश्वामी की एंट्री का इंतिजार रहेगा। है ना। 1994 में मौहरा के गाने ने ओडियन्स के दिलों में आग लगा दी थी। यहां हम बात कर रहे हैं टिप टिप बरसा गाने की जहां रवीना टंडन पीली साड़ी पहने घजब धा रही थी। अक्षे कुमार और रवीना टंडन का ये गाना आज भी काफी पॉपिलर है और फैंस इस गाने को आज तक भूल नहीं पाए है। अगर सालों बात फिल्म भारत में दिशा ने बिल्कुल वैसी ही पीली साड़ी पहन कर अपने स्लो मोशन गाने से हमें रवीना और उनके इस गाने की याग दिला दी। सच में दिशा के इस लुक को देख कर सभी नोस्टाल्जिक होकर 90's के दौर को याद करने लगे। फिल्म भारत की ट्रेलर से हमें इस गाने की पहली जलक नजर आई और फिर मेकर्स ने इस गाने के टीजर को लॉंच करके सभी को नोस्टाल्जिया के समंदर में ढखेल दिया। अब स्लो मोशन गाने में दिशा और सल्मान की केमिस्ट्री और उनके हॉट डांस मूव्स को देख कर हम सब को फिल्म में उनकी अम्मीजिंग केमिस्ट्री देखने का इंतिजार रहेगा। है ना? कुछ दन पहले हमने आपको बताया था कि शारू खान बेजिंग फिल्म फेस्टिवल में अपनी फिल्म जीरो को प्रोमोट करने के लिए चायना गए थे। वहां वो कई प्रोड्यूसर से भी मिले जिससे हमें ये हिंट हुआ कि जल्द ही वो अपना हॉलिवूद डेब्यू भी अनौन्स कर सकते हैं। मगर ये क्या? उन्होंने डेब्यू तो अनौन्स कर दिया, मगर हॉलिवूद में नहीं, बलकि टॉलिवूद में। जी हां, किंखान जल्द ही साउंट इंडियन सूपरस्टार विजय की आगामी फिल्म थालप अथी 63 में आएंगे नजर। इस फिल्म में वो सिफिक कैमियो ही नहीं, बलकि एक फुल फ्लेज़ट विलिन का रोल निभाने वाले हैं। और हालनकी फिल्म में उनका स्क्रीन टाइम केवल 15 या 20 मिनुटों का है, फिर भी इसमें एक स्पेशल क्लामिक्स फाइटिंग सीन भी होगा। अब किंखान और विजय को एक ही परदे पर देखना, किसी भी फिल्मी बफ के लिए सोने पे सुहागा जैसा होगा। और अब जो हमें इस फिल्म के बारे में पता चला है, हम सब इसे लेकर काफी एक्साइटेड हैं। और आग। और कुछ लोग इस फिल्म में कैट के डी ग्लाम लुक से इंप्रेस्ट हैं। ट्रेलर में सलमान और काट्रीना के एक गाने की जहलक भी नजर आई। जिसमें दोनों अपने चुलबुले अंदाज में एक दूसरे के साथ नाच रहे हैं। बैग्राउंड के सेट को देख कर तो ऐसा लग रहा है कि ये गाना एक वेडिंग सौंग है। इस गाने में सलमान ने ब्लाक शिर्ट पहन रखी है और वो काफी यंग लग रहे हैं। बिल्कुल अपने मैंने प्यार किया दिनों की तरह। वहीं कैट भी पिंक सारी और गु अन्वेल होने का इंतजार है। है ना? और ट्रेलर में इस गाने ने सभी का बखु भी तिलजीत लिया है। दिशाओ सलमान की Amazing Chemistry इस गाने में साफ नजर आई। और ट्रेलर में इस गाने की जहलग देखकर फैन्स अब इस गाने के अनवेल होने का इंतजार कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर भी फैन्स ट्वीट्स और comments के जर्ये इस गाने की तारीफ कर रहे हैं एक internet यूजर ने लिखा waiting for chart buster song of the year slow motion वहीं एक और यूजर ने विशाल डदलानी की तारीफ करते हुए लिखा विशाल डदलानी सर जी slow motion गाना चाहिए अब इस गाने को मिल रहे stupendous response को देखते हुए makers ने इस गाने का teaser भी कर फिल्म की ट्रेलर की ही तरह slow motion की टीजर ने भी internet पर धम्मा का कर दिया है और ये देख कर हमें यखीन है कि ये गाना launch के बाद super duper hit ही होगा है ना एक लंबे इंतजार के बाद आगर 1 एप्रिल को फिल्म दबंग 3 की शूटिंग मत्य प्रदेश में शुरू हुई सल्मान की इस much anticipated film को लेकर fans के मन में काफी curiosity थी और इसने makers अपने fans को खुश करने के लिए अपनी film के हर चोटे बड़े पल को उनकी साथ शेयर कर रहे हैं मगर फिर भी जहां सल्मान होते हैं वहां उनकी fans का होना तो नाचरल ही है तो इसलिए film के sets पर भी fans की भीर तो जमा हो ही जाती है मधिय प्रदेश में अपने film की shooting के पहले schedule को wrap-up करने के बाद सल्मान खान अब मुंबई में अपने अगले schedule को भी केक्स्टार्ट कर चुके है और यहां भी MP की ही तरह कई fans उनसे मिलने आए इन में से एक fan था संगय जो अपने hero से मिलने दबंग 3 के sets पर आ पहुँचा और इस fan की शिद्दत देख कर सल्मान इतने impress हुए कि उन्होंने खुद इस fan के साथ pose भी किया यह fan pic भी अग भाई जान की अंकिनत fan pics का हिस्सा बन चुकी है और दूर बैठे हुए fans इन pics को देख कर ही अपने hero से मिलने की खुशी experience कर लेते हैं तो सल्मान के इस fan pic को देख कर आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं झाल